बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का प्लांट है Mexican stoncrop. Stoncrop की वैरायटी है और सीडम जो कॉमन नेम है इसका, sedum मैक्सिकन भी इसे कहते हैं ना, कॉमन और Mexican stoncrop. Stoncrop एक फ्लावरिंग स्टाइल में होता है और एक इसी की वैरायटी में ये sedum Mexican stoncrop है। प्रीनियल प्लांट है, एवरग्रीन प्लांट है। अलबत्ता ये सर्दी में थोड़ा डोरमेंसी में जाता है। डोरमेंसी में नहीं, मतलब थोड़ा सा अगर इसको शदीद ओस पड़े तो इसका जो पत्तियाँ हैं वो थोड़ी डल हो जाती हैं, लेकिन जैसे ही बहार शुरू होती है ये पंद्रह फरवरी से बेहतर अपनी कंडीशन में आना शुरू हो जाता है और यही अप्रैल से लेके मई तक ही इसकी प्रोपिगेशन की जाए वही इसके लिए बेहतर है। और फ्लावरिंग प्लांट है, फ्लावरिंग के जो इसका टाइम है, फ्लावरिंग जो इसकी होती है वो मई से लेकर नवंबर तक बड़ी प्यारी सी इसके अंदर फ्लावरिंग भी होती है। और इसकी लीव की बात करें, लीव सकुलेंट, बेसिकली सकुलेंट है, लेकिन सकुलेंट होने के साथ साथ लीव भी इसकी फ्लशी है और साथ में स्टेम भी पानी से भरी हुई सकुलेंट्स की जैसे होती हैं, फ्लशी सी इसकी स्टेम है। और इसको मट्टी कैसी रहती है इसके लिए, यानी कि इसकी नेचर है जो इसकी एसिडिक सोइल हो वो इसके लिए बेहतर रहती है। और ये है भी प्लांट जो है एसिडिक टू न्यूट्रल प्लांट है ना। और इसकी कंडीशन, लोकेशन के हम किस किस्म की लोकेशन में इसको रखें, लोकेशन इसकी फुल सन सर्दी के मौसम में, फुल सन, क्योंकि अगर सर्दी के मौसम में इसे आप बालकनी वगैरह में रखेंगे जहाँ पर अच्छा खासा शेड हो तो वहाँ इसकी ग्रोथ जो है, जो इसकी लीव्स इतनी खूबसूरती जो है वो थोड़ी कम हो जाएगी और जैसे स्पेस बढ़ जाएगी ना, इसकी लेगी सा हो जाएगा प्लांट, इसलिए सर्दियों में इसे फुल सन में रखना पड़ेगा। और अगर ओस का सीज़न है तो फिर भी इसको ओस से बचा के रखना पड़ेगा, उस दौरान थोड़ा डोरमेंसी में जाएगा ये। तो जैसे मैं जैसे मैंने पहले भी कहा कि फरवरी से बेहतर होना शुरू हो जाएगा। अलबत्ता इसको गर्मियों में हम इसे पार्शियल शेड में रखेंगे। प्रोपिगेशन भी इसकी बहुत इजी है, इसकी डिवीज़न से भी प्रोपिगेशन होती है और सीड से भी आप इसकी प्रोपिगेशन कर सकती हैं। डिवीज़न से करें तो रू, थोड़ा रूट से लेके थोड़ा डिवाइड करके इसको सिंपली हम किसी भी किस्म की सोइल में, लेकिन वेल ड्रेन हो, वेल ड्रेन सोइल में हम इसको इजीली लगा सकते हैं। जैसे ये मैंने स्टेम दिखाई है, ये थोड़ी इसकी रूट के साथ ली है, इसको आम सी नॉर्मल सी सोइल में आप इसको लगा दें, बस इसकी अच्छी सी प्रोपिगेशन हो जाएगी। हाँ, पानी बहुत कम देना है इसको, बस जब इसकी मिट्टी अच्छी खासी ड्राई हो जाए तब दें, और लगा देने के बाद भी पानी कुछ टाइम तक ना दें, उसके बाद ही पानी दें, ज़रा एक दिन ठहर कर इसे पानी दें। यही इसकी ख़ास बात है। इसके बारे में कुछ भी पूछना है आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।